तो दोस्तों आज सुबह से लेकर शाम तक की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे DElEd scrutiny result latest update के बारे में और बात करेंगे परीक्षा की तैयारी कैसे करना है। जी हाँ दोस्तों, परीक्षा की DATE SHEET बिल्कुल नजदीक आती जा रही है। अगर आपने इस समय लापरवाही करी तो देखिए आपका रिजल्ट में फेल लिखकर आ सकता है। जी हाँ, काफी बच्चे अब तक DELED में फेल होते हुए आ रहे हैं। एक बात और याद रखना है। जी हाँ दोस्तों, देखिए एक बात बहुत इंपॉर्टेंट आज हम आपको बताने वाले हैं नौकरी को लेकर। आप एक बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि लाखों बच्चों का DELED कंप्लीट हो चुका है। देखिए सिर्फ DELED के ही बच्चे कंपटीशन में नहीं, देखिए होता क्या है ना, इस समय जो DELED के बच्चे पास हो जा रहे हैं वो अपने आप को सोच रहे हैं कि हम बहुत तेज है, और जिन बच्चों की बैक लग जा रही है आप उनको हल्के में ले रहे हैं। देखिए बैक गलती की वजह से लग जाती है। आजकल बहुत बच्चे बहुत अच्छा पेपर करके आते हैं लेकिन रिजल्ट में फेल लिखकर आ जाता है। ठीक है, कुछ दिक्कतें होती हैं अभी, इसीलिए स्क्रूटनी रिजल्ट का इंतजार किया जा रहा है। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। ठीक है, काफी बच्चों का नंबर बढ़ जाता है स्क्रूटनी में। बाकी UPTET, CTET, super TET के हर एक अपडेट बताएंगे। देखिए आपको हम बताना क्या चाह रहे हैं, होता क्या है ना, DELED के भरोसे आप लोग नौकरी की तैयारी करते हैं, सुपर टेट की तैयारी करते हैं। देखिए एक बात याद रखिएगा, कम से कम नहीं तो 10 लाख से ज्यादा बच्चों का टेट क्लियर हो चुका है। हो सकता है अभी आपने एक भी बार UPTET या CTET का पेपर ही ना दिया हो, लेकिन 10 लाख से ज्यादा बच्चों का टेट क्लियर हो चुका है। ठीक है, या मोटा मोटा हिसाब मान लीजिए कि 20 लाख बच्चे लगभग नई शिक्षक भर्ती में सम्मिलित हो सकते हैं, या चलिए मान लेते हैं 10 लाख ही बच्चे सम्मिलित होते हैं नई वैकेंसी में। तो देखिए अगर वैकेंसी हमारी 50,000 पदों पर हो गई तब तो बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। इससे पहले हमारी जो वैकेंसी आई थी अठारह सौ चौरानवे, ठीक है, जिसमें देखिए 1504 पद थे हमारे सहायक अध्यापक के और 390 पद थे प्रधानाध्यापक के। तो कुल मिला के देखिए वैकेंसी जो आ रही है ना, उसमें कितने बच्चों को नौकरी मिलती है। अगर हम 10 लाख का, ठीक है, 1% निकालेंगे तो कितना होता है जरा देखिए, 10 लाख गुणे 1 करेंगे भागे 100 कर देंगे तो कितना बचा हमारा, बच रहा है 10,000। ठीक है, तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि 1% पर 10,000 है। अगर मान लेते वैकेंसी आती है और 5% छात्रों को नौकरी मिलती है तो 5% का मतलब हो गया लगभग 50,000। ठीक है, तो इसका ये मतलब हो रहा है कि 95% बच्चे बेरोजगार रह जाएंगे। अगर 10 लाख में से 50,000 बच्चों को नौकरी मिल जाती है तो इसका मतलब ये होता है कि 5% बच्चे नौकरी पाएंगे और 95% बच्चे बेरोजगार रह जाएंगे, या उनको अगली वैकेंसी में फिर से पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसको जरा कैलकुलेट करके रखिए कि किस हिसाब से आपको तैयारी करनी है परीक्षा की। DELED में पास होने से, बीएड में पास होने से नौकरी नहीं लगती, टेट में पास होने से नौकरी नहीं लगती। जब सुपर टेट में आप सम्मिलित होंगे तब आपको ये बात समझ में आएगी कि 95% बच्चे नौकरी की रेस से बाहर हैं।
वैकेंसी आएगी तो मैक्सिमम इक्यावन हजार एक सौ बारह पद ही हो सकते हैं। हमारी मांग थी तो सत्तानवे हजार पदों पर वैकेंसी आए, लेकिन आपको पता है कि सरकार के ऊपर है अंतिम फैसला। तो इस बात को जरा ध्यान में रखकर आप लोग पढ़ाई करेंगे। 95% तक के बच्चे बेरोजगार रह सकते हैं और उम्मीद है कि 10 लाख से ज्यादा बच्चे आवेदन करेंगे नई भर्ती में। अगर वैकेंसी 10,000 के आसपास रहेगी, 10 से 20,000 के बीच में, तब तो बहुत ही ज्यादा दिक्कत होगी। मतलब अगर मान लेते हैं सिर्फ वैकेंसी 10,000 पदों पर आती है तो इसका मतलब ये रहेगा कि 99% बच्चे बेरोजगार रहेंगे। अगर 10 लाख बच्चे आवेदन करते हैं तो मात्र 1% बच्चों का सिलेक्शन होगा, 100 में से 99 बच्चे बाहर, एक बच्चों का सिलेक्शन। तो गाइस नौकरी पाना आसान नहीं है आज की डेट में। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जैसे ही दोस्तों शुरू होगा, फेल छात्रों के लिए जो भी अपडेट आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल स्क्रूटनी रिजल्ट का इंतजार हो रहा है। परीक्षा DATE SHEET ये रही, द्वितीय SEMESTER, चतुर्थ SEMESTER, इस हिसाब से आपको तैयारी करनी है। ठीक है, ऑफिशियल DATE SHEET का इंतजार है, जैसे ही ऑफिशियल DATE SHEET आती है अपडेट हम आप तक पहुंचा देंगे। लेकिन इस बात को जरा ध्यान में रखकर तैयारी करिएगा कि अगर नए शिक्षक भर्ती में 10 लाख बच्चे सम्मिलित हो जाते हैं तो क्या आप अपनी एक सीट कंफर्म कर पाएंगे। देखिए आपको अपनी एक सीट से मतलब है, बाकी अगर इक्यावन हजार एक सौ बारह पदों पर वैकेंसी है तो इक्यावन हजार एक सौ ग्यारह पद किसको मिल रहे उससे आपको मतलब नहीं है। आपको अपने सिर्फ एक पद से मतलब है कि आप एक पद पर नौकरी ले, बाकी ठीक है आपके दोस्त यार नौकरी पाएंगे। इसको ध्यान में रखकर पढ़ाई करनी है। एक और अपडेट निकल कर आई थी कि वेतन रोकने पर बीएसए से भिड़े शिक्षक नेता, कार्यालय में घुसकर अभद्रता करने और सरकारी कार्यालय में बाधा डालने का आरोप लग गया। बाकी जो भी पीएनपी से नोटिस आती है, DELED परीक्षा DATE SHEET या RESULT की अपडेट आती है, हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो में डिस्कस कर रहे थे 20 नवंबर 2022 आज सुबह से लेकर रात तक की बड़ी अपडेट को और कुछ अपडेट हम 21 नवंबर की इस वीडियो में कवर कर रहे थे। चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए stay connected, have a nice day.